हेलो डिफेंस एस्पिरेंट्स, आप सभी का स्वागत है Defence Officers Academy के एक और नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। और आज का जो हमारा वीडियो है इसका डिस्कशन रहेगा सैनिक स्कूल्स के अराउंड। और sainik School में भी जब आपको कोई पर्टिकुलर Sainik School चूज़ करना होता है तो उसमें आप ज़रूर जानना चाहते हैं कि पूरे भारत से कौन-कौन से ऐसे Sainik School हैं जो बेहतर माने जाते हैं। इस हिसाब से अपनी कट ऑफ को देखते हुए और जो ई काउंसलिंग की प्रोसेस है जिससे संबंधित वीडियो हम आपके साथ पहले ही शेयर कर चुके हैं, उन सब बातों को समझने के बाद आप चूज़ करते हैं एक Sainik School जिसमें आप चाहते हैं एडमिशन लेना। तो आज का जो वीडियो है आपको कहीं ना कहीं मदद करने के लिए है कि इन 33 Sainik School से जो कि Sainik School सोसाइटी के अंदर आते हैं, कौन-कौन से स्कूल्स हैं जिनमें आपको एक बेहतर प्रदर्शन देखने को मिलता है ऑन वेरियस लेवल्स। और यहाँ पर हम दरअसल कंपेयर करेंगे अलग-अलग स्कूल्स को in terms of their achievements, वहाँ पर पढ़ाई का स्तर क्या है और बाकी आफ्टर स्कूल जो अदर अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनमें ये स्कूल कैसा प्रदर्शन कर रहे हैं। तो आइए चलिए उसी बात पर शुरू करते हैं आज अपने डिस्कशन को। और यहाँ पर आपको जो सैनिक स्कूल्स हैं उनकी लिस्ट दिख जाएगी, यहाँ पर तमाम सैनिक स्कूल्स के नाम अकॉर्डिंग टू their state यहाँ पर दिए गए हैं और इसके साथ ही साथ आपको उन सैनिक स्कूल्स की ऑफिशियल वेबसाइट्स भी दी गई हैं। इन ऑफिशियल वेबसाइट्स में आपको उनके इंटरनल स्ट्रक्चर, उनके एकेडमिक रिजल्ट्स और बाकी सारे अचीवमेंट्स के बारे में भी जानकारी मिल जाएगी। और अगर आप किसी पर्टिकुलर Sainik School को अपने दिमाग में रखे हुए हैं तो उसकी ज़रूर ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट आपने कर ही लिया होगा। वहाँ आप उनको अलग-अलग मापदंडों पे भी ज़रा चेक कर सकते हैं और वो कौन-कौन से मापदंड हो सकते हैं, या फिर किसी Sainik School को फाइनलाइज करने से पहले हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ज़रा उसका यहाँ पर मैं एक थोड़ा जिक्र कर देना चाहता हूँ। सबसे पहली बात तो यह है कि why we are talking about Sainik School, because why Sainik School, ये एक बड़ा ज्वलंत सवाल आपके सामने हो सकता है कि क्यों हम किसी को Sainik School में एडमिशन दिलाना चाहते हैं, ऐसा क्या मिलता है सैनिक स्कूलों में जिसकी वजह से किसी भी बच्चे को वहाँ पढ़ाई करने के लिए आतुर रहना चाहिए। सबसे पहली जो क्वालिटी इनकलकेट की जाती है Sainik School में, that is the most important thing, वो है एक डिसिप्लिन लाइफस्टाइल जीने की। तो जो मिलिट्री ग्रेड डिसिप्लिन होता है वो आपको यहाँ के बच-, यहाँ पर बच्चे को शुरुआत में ही मिल जाता है। यानी कि जीवन के उन वर्षों में जब बच्चे का फॉर्मेशन हो रहा होता है, वो किसी बात को अपने अंदर समाहित करने की स्थिति में रहता है, उसी दौरान अगर उसे किसी ऐसे माहौल में पढ़ाई लिखाई और बाकी का जीवन जीने का मौका दिया जाए जहां उसे अनुशासन और अनुशासन के महत्व को समझने का मौका मिले, तो ये एक बेहतर इंसान बनने की तरफ पहला कदम होता है। इस लिहाज से Sainik School एक बेहतर अपॉर्चुनिटी, एक बेहतर अवसर आपको प्रोवाइड करते हैं एक डिसिप्लिन मिलिट्री ग्रेड लाइफस्टाइल को जीने के लिए। उनके अलावा जो दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है वो किसी भी स्कूल के लिए ज़रूरी होती है, वो है इसके एकेडमिक्स में कैसा प्रदर्शन किया जाता है। तो एकेडमिक इम्पोर्टेंस के हिसाब से भी आपको सैनिक स्कूल्स में बच्चों को एडमिशन दिलाने के लिए सोचना चाहिए। एकेडमिक इम्पोर्टेंस का मतलब है कि आपके जो सिलेबस है और जो आपका स्कूल एजुकेशन का करिकुलम है, उसका डिज़ाइन किस प्रकार से किया गया है। क्या आपको स्कूली शिक्षा के दौरान ऐसी ज़रूरी बातों से अवगत कराया जाता है जो आपको भविष्य में बेहतर इंसान बनने के साथ साथ बेहतर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ भी मौका देता है। ओवरऑल जो एकेडमिक्स को ध्यान में रख करके स्कूलों को डिज़ाइन किया जाता है वो इसीलिए किया जाता है कि बच्चों को भविष्य में जॉब अपॉर्चुनिटी में उन फील्ड्स को चुनने का मौका मिल सके जहां उनका इंटरेस्ट है। और पहली बात यह है कि जब आप पढ़ाई करते हैं तो सबसे पहले आप जानते हैं, और जब आप चीज़ों को जानने और समझने की स्थिति में होते हैं उस दौरान अगर आपको सही शिक्षा मिले तो आप एक लंबे समय तक उस शिक्षा के महत्व को और उस शिक्षा की जो ज़रूरत है उसको पूरा करते रहते हैं। कई बार ऐसा होता है कि एक अच्छी स्कूली शिक्षा न मिलने के कारण जीवन के आगे के पक्षों में हम पिछड़ते जाते हैं। यही वजह रहती है कि हर एक माता-पिता का सपना होता है कि अपने बच्चों को बेहतर से बेहतर स्कूल में शिक्षित किया जाए, और इस लिहाज से भी जो सैनिक स्कूल्स होते हैं वो एकेडमिक इम्पोर्टेंस के साथ बच्चों को बेहतर पाठ्यक्रम और पढ़ाई की बेहतर अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करते हैं। तो इस लिहाज से भी हमें ये पता होना चाहिए कि Sainik School बेहद ज़रूरी है। साथ ही साथ जो ये एकेडमिक इम्पोर्टेंस वाली बात है, इसमें आपको एक एक्स्ट्रा एज ये भी मिलता है कि जो अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स होते हैं, यानी कि स्कूली शिक्षा के बाद या स्कूली शिक्षा के दौरान जो भी प्रतिस्पर्धी एग्ज़ाम दिए जाते हैं, उन परीक्षाओं की तैयारी के लिहाज से भी स्कूली शिक्षा को डिज़ाइन किया जाता है। तो अपकमिंग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स में भी Sainik School से पढ़े हुए बच्चे बेहतर प्रदर्शन करते हैं। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो भारतीय सेनाओं में शामिल होने के मौके हैं, जैसे कि एनडीए या सीडीएस या फिर जो अदर एग्ज़ाम कराए जाते हैं, जिसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति भारतीय सेनाओं में शामिल हो सकता है, उसके लिए भी बेहतर तैयारी एक स्कूली शिक्षा के दौरान ही मिलनी शुरू हो जाती है। और ये भी देखा गया है कि Sainik School से पढ़े हुए बच्चों का success rate in clearing these kinds of competitive exam and becoming an officer in any forces वो ज़्यादा है। और यहाँ पर भी एक तरीके से Sainik School में पढ़ाई करना अपने आप में एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन हो जाता है।
जो अगली महत्वपूर्ण क्वालिटी जो Sainik School में पढ़ने वाले बच्चों को मिलती है वो है फिज़िकल फिटनेस। और ये हालांकि ज़्यादा इस पर कोई गौर नहीं करता हो, लेकिन फिर भी आज के समय में इसकी बेहद ज़्यादा ज़रूरत है। हम सभी जानते हैं कि कम उम्र से ही बच्चों को जंक फूड, फास्ट फूड की आदत लगती है और साथ ही साथ माता-पिता भी अगर उन पर proper health wise, food wise ध्यान नहीं दे पाते हैं तो आने वाले समय में जब वो बच्चे किशोरावस्था में जाते हैं तो उन्हें प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं देखने को मिलता है। साथ ही साथ ये बच्चे शारीरिक रूप से भी दुर्बल स्थिति में होते हैं। आप यहाँ पर यह समझिए कि कोई बच्चा अगर दिखने में हेल्दी है लेकिन उसकी जो क्षमताएं हैं, जिसे आप उसके फिज़िकल स्टेमिना से जज करते हैं, अगर वो क्षमताएं भरपूर नहीं हैं तो फिर वो कहीं ना कहीं लाइफ में किसी न किसी मुकाम पर इस कमी का एहसास ज़रूर करेगा। और फिज़िकल फिटनेस एक बेहतरीन फीचर है जो कि तमाम सैनिक स्कूल्स में दिया जाता है, जो उसके डिसिप्लिन का ही एक हिस्सा है। और एक कम उम्र से ही बच्चे अपने स्वास्थ्य और एक हेल्दी लाइफस्टाइल के महत्व को समझ जाते हैं। उनके जीवन में ये फूड और उससे रिलेटेड जो भी इच्छाएं हैं, डिज़ायर्स हैं, वो एक बहुत अर्ली एज में ही एक बैलेंस स्थिति में पहुंच जाती हैं और इसके थ्रू उनका ओवरऑल फिजिकल डेवलपमेंट भी होता है। और ये बात हमें नहीं भूलनी चाहिए कि एक स्वस्थ शरीर में ही एक स्वस्थ दिमाग का भी निवास होता है। तो एक हिसाब से जब आप फिजिकल फिटनेस पे ध्यान देते हैं तो आप बहुत सारी शारीरिक कमज़ोरियों से भी उबर जाते हैं और धीरे-धीरे आप मानसिक रूप से भी ताकतवर होते जाते हैं। तो Sainik School में पढ़ाई के इन तमाम महत्वों के अलावा भी आपको ओवरऑल अगर मैं एक बात कहूँ जिसकी वजह से आपको Sainik School को प्रेफर करना चाहिए या ऐसे किसी भी स्कूल को प्रेफर करना चाहिए जहाँ पर ये सभी क्वालिटीज़ को इनकलकेट किया जाता है, तो वो है कैरेक्टर डेवलपमेंट। कैरेक्टर डेवलपमेंट और इसके through the overall development of a human being can be possible with the help of a good education and the environment. जब बच्चा इस तरीके के एनवायरनमेंट में पढ़ता है, अपने आसपास वो उन तमाम महान कहानियों को सुनता है जो कि सेना से या फिर जीवन के अन्य पक्षों से जुड़ी हुई है और ऐसे महान लोगों से मिलता है, तब उसके भीतर भी एक बेहतर इंसान बनने का जज्बा पैदा हो जाता है और ये उसके चारित्रिक विकास के लिए भी बेहद ज़रूरी है और ये ओवरऑल सोसाइटी के लिए भी आने वाले समय में बहुत बेहद ज़रूरी चीज़ है। इन सब बातों के अलावा आपको सैनिक स्कूल्स के अंदर कई सारी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ भी देखने को मिलती हैं और वो भी इसका एक प्रमुख फीचर है। तो जो नेक्स्ट अवयव है Sainik School में एडमिशन लेने का वो है the amount of extra curricular activities.
and the exposure one can get. अगर हम यहाँ पर एक छोटा सा कंपैरिजन करें, एक ऐसे विद्यार्थी की कल्पना करते हैं जो किसी गांव या एक छोटे से कस्बे में पढ़ाई करता है। भले ही वो स्कूल कितना ही अच्छा हो, वहाँ उसको पढ़ाई लिखाई के लिहाज से हो सकता है बेहतर एनवायरनमेंट मिल जाए और बहुत सारी अन्य गतिविधियों में भी उसका चारित्रिक विकास हो, लेकिन जो एक्सपोजर या फिर जो दुनिया में various types of people, society, उनसे इंटरेक्शन करना और अपनी कुछ ख़ास हॉबीज़ को इनकलकेट करना, इन सब चीज़ों में वो कहीं ना कहीं कुछ कमी ज़रूर महसूस कर सकता है। यहाँ पर फाइनेंशियल कंडीशंस, लॉजिस्टिक्स कंडीशंस और overall development of the area है वो भी मायने रखता है। मान लीजिए अगर एक बच्चा है जिसकी हॉबी हो सकती थी कि वो बैडमिंटन में बहुत बेहतर खिलाड़ी बन सके, लेकिन उसके गांव और उसके उसके कस्बे के इलाके में बैडमिंटन या उसके स्पोर्ट्स को लेकर के कोई अवेयरनेस ही नहीं हो, तो फिर वो बच्चा इस क्षेत्र में शुरुआत से ही कार्य नहीं कर सकता है। इसका ये मतलब नहीं है कि गांव या कस्बों में पढ़ने वाले बच्चों को बाकी चीज़ों को डेवलप करने का मौका नहीं मिलता है। हर एक परिवेश में रहने के कई फ़ायदे और कई नुकसान भी होते हैं। मैं यहाँ पर आपको Sainik School के फ़ायदे बताना चाह रहा हूँ और उस लिहाज से अगर किसी एक स्कूल में आपको एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के नाम पर बहुत सारी डिबेटिंग कंपटीशन में भाग लेने का मौका मिलता है, आपको लाइव क्विज़ में पार्टिसिपेट करने का मौका मिलता है, आपको अपनी रुचि के अनुसार अपनी हॉबी को प्रैक्टिस करने का और उसमें एक्सेल करने का मौका मिलता है और साथ ही साथ आपको कुछ न्यू चैलेंजेस से दो चार होने का भी मौका मिलता है विथ दी एक्सपर्ट सुपरविजन। तो ये अपने आप में एक बेहतर अपॉर्चुनिटी है किसी भी ऐसे बच्चे के लिए जो अभी अपनी स्कूली शिक्षा के शुरुआती चरण में है और इस लिहाज से आप बहुत सारी अदर क्वालिटीज़ भी अपने अंदर इनकलकेट कर लेते हैं। आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी में इजाफा होता है। And while I am talking about the risk taking ability, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बच्चा तुरंत रिस्क लेने के लिए तैयार हो जाता है। दरअसल वो एक कैलकुलेटेड रिस्क लेना सीख जाता है। वो ये जान जाता है कि जोखिम उठाने में हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। उसके भीतर एक टीम स्पिरिट ज़रूर पैदा होती है, क्योंकि ख़ास तौर पर जब हम सैनिक स्कूल्स की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको ये क्वालिटी अक्सर सिखाई जाती है। आपके सभी बैच के जो मेंबर्स हैं वो एक टीम की तरह अक्सर कई सारी एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करते हैं। और if I am talking about the punishment, then also you are taking punishment as a group. वहाँ भी आपको एक टीम स्पिरिट और एक दल के साथ रहने की भावना विकसित होती है। इन सब बातों के अलावा आपके भीतर लीडरशिप क्वालिटीज़ को विकसित करने का ये एक बेहतर प्लेटफॉर्म बनता है।
तो इन सब बातों के आधार पर इस बात को और ज़्यादा स्पष्ट करने की मुझे लगता है आवश्यकता नहीं है कि Sainik Schools में क्यों हमें एडमिशन लेने की तरफ सोचना चाहिए, या फिर ऐसे किसी स्कूल में जो Sainik School या इस तरह की क्वालिटीज़ को अपने भीतर इनकलकेट करने का मौका देता है किसी भी स्टूडेंट को, वहाँ हमें क्यों एडमिशन लेने का के बारे में विचार करना चाहिए। और एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि बच्चों की शुरुआती स्कूली शिक्षा पर अगर ज़्यादा ध्यान दिया जाए और उसे सोच समझ कर बच्चों के दिया जाए तो कहीं ना कहीं वो आगे जा कर के उनके जीवन में उन्हें कई मायनों में बाकियों से या फिर समाज के बाकी लोगों से थोड़ा सा एक्स्ट्रा एज या कटिंग एज प्रोवाइड करते हैं। और इस लिहाज से माता पिता की जिम्मेदारी भी बनती है कि वे बच्चों के इस पूरे ओवरऑल डेवलपमेंट पर ध्यान दें। अब अगर मुझे Sainik School और उनकी जो भी व्यवस्था है उसके बारे में जानकारी मिल चुकी है और मैं चाहता भी हूँ कि Sainik School में एडमिशन लिया जाए, तो फिर किस Sainik School को हमें फाइनलाइज करना चाहिए, ये अगला सवाल आता है। तो which Sainik School should we look for? आपको मैं बता दूं, इस समय all India Sainik School society के तहत भारत में 33 number of Sainik schools are running. इन 33 Sainik Schools की ही मैं यहाँ पर बात करूँगा। इनके अलावा कुछ न्यू Sainik Schools भी हैं, मगर उन Sainik Schools की बात करना अभी उचित नहीं है। पहली बात तो ये है कि वो जो नए Sainik School हैं वहाँ जो भी एकेडमिक स्तर है और जो वहाँ अदर क्राइटेरियाज हैं उन्हें जज करने के, वो क्लियर नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अक्सर ऐसी रिपोर्ट्स देखी गई हैं और अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से हमें पता है ये जो न्यू Sainik School हैं या जिन 33 Sainik Schools के अलावा नए स्कूलों की कैटेगरी में कुछ 46 के आसपास स्कूल्स हैं, वो किसी न किसी ऐसे प्राइवेट स्कूल जैसे ही है जहां आप अपने बच्चे को जनरली एजुकेशन लेने के लिए भेजते हैं, इस अप्रोच के साथ कि यहाँ आपको क्वालिटी एजुकेशन मिलेगी। तो उसमें एक एक्स्ट्रा एज जो Sainik School को मिलता है वो शायद मिलने में अभी कुछ समय है। इस लिहाज से हम सिर्फ और सिर्फ इन 33 नंबर ऑफ Sainik Schools के आधार पर अपनी बात को यहाँ पर रख रहे हैं। दूसरी बात यह है, while we are talking about which Sainik School you should prefer, यहाँ पर कुछ स्कूल्स के मैं एग्जाम्पल दूंगा और ये एक उदाहरण के तौर पर ही आप इसे लेना। एग्जाम्पल देने के पीछे पर्पज़ ये है कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कुछ Sainik Schools की डिटेल्स के आधार पर कि आप जब भी Sainik School को देखें अपने बच्चे के एडमिशन के लिए या फिर किसी भी और तरीके से, तो आप किन किन बातों का ध्यान रखें या आपको समझ में आ जाए। तो which Sainik School under these 33 Sainik Schools category, वहाँ पर हमें we have to compare different Sainik Schools in terms of various factors.
हम इनका कंपैरिजन करेंगे किस आधार पर, तो कुछ क्राइटेरिया मैं आपको बता सकता हूँ कि वहाँ पर एकेडमिक्स के स्तर पर कैसा प्रदर्शन किया जाता है और ये कहीं ना कहीं आंका जा सकता है एकेडमिक रिजल्ट के आधार पर। एकेडमिक रिजल्ट का मतलब है कि बोर्ड एग्जाम्स, जैसे कि टेंथ और ट्वेल्थ के एग्ज़ाम होते हैं, उनमें उन स्कूलों का कैसा प्रदर्शन रहता है, उसमें कितने परसेंटेज पास पासिंग परसेंटेज है, मतलब जितने बच्चे एग्ज़ाम देते हैं उनमें से कितने प्रतिशत बच्चे वहाँ उस एग्ज़ाम को पास कर जाते हैं और साथ ही साथ कितने प्रतिशत अंकों के साथ उसे पास करते हैं। ये एक मोटा मोटी सुपरफिशियल तरीका हो सकता है और अभी के समय में इतना ही पॉसिबल भी रहता है कि हम उनकी एकेडमिक्स के स्तर को जांच सकें। उन सब के अलावा आपको उनके अदर रिजल्ट्स के बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि Sainik School जाने ही जाते हैं सेनाओं में एंट्री के एक ट्रेनिंग सेंटर के तौर पर भी। एनडीए के एग्ज़ाम में कितने बच्चों ने क्वालिफाई किया है किसी Sainik School से। अदर यूपीएससी एग्ज़ाम्स होते हैं जिसमें सिविल सेवा से संबंधित जो एग्ज़ाम है, जिसके थ्रू आप एक सिविल सेवक या आईएएस आईपीएस बनते हैं, उन एग्ज़ाम्स में कैसा प्रदर्शन है इन स्कूल के बच्चों का। बाद में जब आप बारहवीं पास कर जाते हैं तो एक क्रेज़ है हमारे पूरे देश में आईआईटी में कितने एडमिशन होते हैं वो भी आप देख सकते हैं। और इसके अलावा वेरियस अदर एग्जामिनेशंस में Sainik School के बच्चों का कैसा प्रदर्शन रहा है इसके बारे में हम जांच कर सकते हैं। तो इनके आधार पर हम एक मोटा मोटी कंपैरिजन करके ये समझ सकते हैं कि जिस Sainik School में हम अपने बच्चे को भेजना चाह रहे हैं क्या वहाँ आपको एकेडमिक्स में बेहतर रिजल्ट मिलता है या नहीं। और इसके अलावा अगर आपको अदर क्राइटेरियाज में Sainik School को जज करना है तो मेरा मानना है कि इन 33 नंबर्स ऑफ Sainik School में ज़्यादातर Sainik School आपके बाकी क्राइटेरिया में उन्नीस बीस ही साबित होंगे, मतलब वहाँ आपको बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर टीम स्पिरिट, लीडरशिप क्वालिटीज़ को डेवलप करने की, और मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ एक डिसिप्लिन्ड हेल्दी लाइफस्टाइल को जीने में। ये सभी Sainik School लगभग एक जैसे ही अप्रोच के साथ चलते हैं। इसकी वजह यह है कि इन Sainik स्कूल्स का संचालन खुद सेना के प्रमुख ऑफिसर करते हैं और उनके जो जीवन शैली है उसी को वो यहाँ पर भी इम्प्लीमेंट करने की पूरी तरीके से कोशिश करते हैं। बाकी फैक्टर्स के आधार पर तो सैनिक स्कूल्स लगभग समान ही माने जाएंगे जो all India Sainik School society में आते हैं, because वो कई सारे क्राइटेरिया पर अक्सर जज भी किए जाते हैं बाय the government. उन सब आधारों पर उनको टाइम टू टाइम अपने को पॉलिश करते रहना पड़ता है और उसके आधार पर आप देख सकते हैं कि Sainik School में भेजने का मतलब है कि अपार्ट फ्रॉम एकेडमिक्स ये सारी क्वालिटीज़ तो बच्चे में कहीं ना कहीं ज़्यादा विकसित हो ही जाएंगी। अगर आपका रुझान एकेडमिक्स के क्षेत्र में भी है तो और उसके आधार पर आप बच्चे के भविष्य की भी चिंता करते हैं तो इन आधारों पर भी हमें कुछ सैनिक स्कूल्स को कंपेयर कर लेना चाहिए। तो आइए इस आधार पर अब देखते हैं। पहले तो भारत में सैनिक स्कूल्स की संख्या जो all India Sainik school society के अंतर्गत आते हैं उनकी संख्या है 33। यहाँ पर इस पहली स्लाइड में आपको ऐसे 11 स्कूलों की जानकारी मिल रही है और ये स्टेट वाइज है। पहली बात, स्टेट वाइज सैनिक स्कूल्स में अक्सर आप देखेंगे कि कई सारे स्टेट्स में एक से ज़्यादा sainik School हैं। जैसे कि पहला एग्जाम्पल है आंध्र प्रदेश राज्य का, और यहाँ पर आपको दो Sainik School देखने को मिलते हैं। पहला है Sainik School कोरुकोंडा और दूसरा है Sainik School कालीकीरी। इसी तरीके से कई सारे छोटे राज्य हैं जहाँ पर एक Sainik School की व्यवस्था है। तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश में आपको Sainik School ईस्ट सियांग दिखता है, आसाम में आपको Sainik School गोपाल गोलपारा मिल दिखता है, गुजरात में भी एक Sainik School है जिसे Sainik School बालाचडी कहते हैं, और हिमाचल प्रदेश में Sainik School सुजानपुर तीरा है। तो ये जो Sainik School हैं और इनके स्टेट्स के नाम लिखे गए हैं, इन्हीं के आगे आपको इन स्कूल्स की ऑफिशियल वेबसाइट मिल रही है। इनमें से जिस भी Sainik School की आपको जानकारी चाहिए इनकी ऑफिशियल वेबसाइट में वो मौजूद रहती है। अगली स्लाइड में फिर कुछ और सैनिक स्कूल्स के नाम हैं, जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर में Sainik School नगरोटा है, झारखंड में Sainik School तिलैया है, कर्नाटक में दो Sainik School हैं, Sainik School बीजापुर और Sainik School कोडागू, और इसके अलावा केरल में Sainik School कोझाकूटम एक प्रमुख Sainik School है। महाराष्ट्र में दो Sainik School सतारा और चंद्रपुर हैं। इसके अलावा मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड की यहाँ पर लिस्ट मौजूद है और इनकी ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने यहाँ पर मौजूद दिखेगी। इसके अलावा अगले जो स्लाइड है उसमें बचे हुए Sainik School यानी कि total number of 33 Sainik school will be completed here. और यहाँ पर आपको उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और वेस्ट बंगाल के Sainik School की जानकारी मिल रही है, जिनमें से राजस्थान में दो, उत्तर प्रदेश में तीन Sainik School देखे जा रहे हैं। इन सब Sainik School में अब मैं कुछ Sainik School का आपके सामने उदाहरण रख रहा हूं जो कि हमने उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करके देखा है और इसके आधार पर आपको भी एक आइडिया मिलेगा कि आपको कौन से Sainik School को जब एडमिशन के लिए देखना है तो उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना है। उत्तराखंड में मौजूद हैं हम लोग और उत्तराखंड के Sainik School घोड़ाखाल की ही पहले बात कर लेते हैं। तो Sainik School घोड़ाखाल में अगर मैं इसकी दसवीं के रिजल्ट्स की बात करूं, ये एक एकेडमिक रिजल्ट की मैं बात कर रहा हूं और वेरियस अदर फैक्टर भी होते हैं। टेंथ रिजल्ट में दसवीं में 2020-21, 22-23, 2021, 21-22 और 2022 और 2023 में कैसा रिजल्ट रहा था उसकी अगर मैं बात करूं तो total number of student appeared यहाँ पर लिखे जाएंगे, these are the appeared student, और जितने स्टूडेंट्स ने एग्ज़ाम पास किया उनकी संख्या यहाँ पर लिखी जाएगी।
2020-21 में 103 जो कैडेट्स थे उन्होंने एग्ज़ाम अपीयर किया था टेंथ का। उसके अलावा अगले साल 94 और उसके अगले साल 73 are the number of students या कैडेट्स उनको कहा जाता है। तो दसवीं में कितने स्टूडेंट जो अपीयर हुए थे उनमें से कितने पास हुए, अगर मैं उसकी बात करूं तो Sainik School घोड़ाखाल का रिजल्ट हमेशा आपको इसी प्रकार का दिखेगा। जितने स्टूडेंट अपीयर हुए हैं उतने ही स्टूडेंट पास भी किए हैं। तो टेंथ का रिजल्ट यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं ये एक तरीके से Sainik School की एकेडमिक जो अचीवमेंट्स हैं उसकी तरफ भी इशारा करता है। बात अगर मैं करूँ ट्वेल्थ के एग्ज़ाम की, जो कि टेंथ के बाद दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बोर्ड एग्ज़ाम होता है, यहाँ से भी आप ट्वेल्थ के रिजल्ट के आधार पर भी देख सकते हैं। यहाँ पर फिर से अगर हम दो हज़ार बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस और बाईस तेईस में बात करें एग्ज़ाम में अपीयर होने वाले कैडेट्स की, और फिर हम बात करेंगे इसमें पास होने वाले कैडेट्स की, तो 2020 21, 21 22 और 22 23 में क्रमशः रेस्पेक्टिवली 56 से 73 और 93 कैडेट्स थे। और आप देख भी पा रहे होंगे कि संख्या बड़ी है ट्वेल्थ में एग्ज़ाम में अपीयर होने वालों की। इसका मतलब जो बैच साइज है वो लगातार बढ़ रहा है घोड़ाखाल में, एक तरीके से ये डिमांडिंग स्कूल की कैटेगरी में आ रहा है। Sainik School घोड़ाखाल में पास होने वाले वेरियस ईयर्स में स्टूडेंट्स की संख्या है छप्पन, तिहत्तर और बयानबे, यानी कि 56 में से 56, 73 में से 73 और 93 में से 92 स्टूडेंट्स पास हुए हैं। एक स्टूडेंट का वेरियस रीजन से हो सकता है एग्ज़ाम न दे पाया हो या कोई और वजह हो, लेकिन ओवरऑल यहाँ पर भी आपको लगभग through out the years hundred percent के आसपास अप्रॉक्स रिजल्ट देखने को मिल रहा है। तो कहीं ना कहीं एकेडमिक्स के स्तर पर घोड़ाखाल जैसे स्कूल जो कि उत्तराखंड में ही है, इनकी अगर मैं बात करूं तो ये आपको एक बेहतर शिक्षा तो प्रोवाइड करते ही हैं। इन सब के अलावा जो अदर फैक्टर्स हैं उनमें मैंने आपसे कहा है कि Sainik School का कंपैरिजन लगभग बराबर ही रहता है, क्योंकि ये एक ऐसे प्रदेश में स्थित है जहाँ पर पहाड़ी इलाके और एक अच्छी जलवायु मौजूद रहती है। घोड़ाखाल कभी आप विजिट करेंगे या फिर आप गूगल में भी उसे सर्च करेंगे तो जिस प्लेस पर है वो एक अच्छा शांतिपूर्ण इलाका है। वहाँ पर बच्चों के character development, extra curricular activities के लिए प्रॉपर जगह और सुविधाएं मौजूद हैं और इस लिहाज से भी Sainik School घोड़ाखाल अपने आप में बेहतर माना जाता है। एक ख़ास बात Sainik School घोड़ाखाल से संबंधित है जो उसकी ऑफिशियल वेबसाइट में ही दी गई है, वो ये है कि इस स्कूल ने अब तक तकरीबन 700 प्लस भारतीय सेना में एनडीए या अदर एग्ज़ाम के थ्रू अपने बच्चों को शामिल करवाया है। यानी कि अगर Sainik School घोड़ाखाल से आप पढ़ते हैं और एनडीए और अदर डिफेंस एग्ज़ाम्स देते हैं to become an officer in the armed forces, military, navy, army, किसी में भी, एयरफोर्स में भी, वहाँ आपका जो परसेंटेज है सक्सेस होने का वो ज़्यादा है। 700 प्लस आपको जो अचीवर्स मिले हैं एनडीए, आईएनए, टीईएस जैसे एग्जामिनेशंस में, वो कहीं ना कहीं ये आपको जानकारी देते हैं। और ये जो बात हम कर रहे हैं, ये कर रहे हैं सिर्फ सिंस जनवरी 2020, यानी कि बीते तीन सालों में, तीन से चार सालों में 700 प्लस कैडेट्स दे दिए गए हैं। इसके अलावा भी अदर एग्ज़ाम जैसे कि यूपीएससी, आईआईटी और अन्य जो कैटेगरीज के एग्ज़ाम होते हैं जैसे कि नीट एट्सेट्रा, उन सभी में भी अच्छा खासा एक दायरा है Sainik School घोड़ाखाल से पास होने वाले बच्चों का। कुल मिलाकर के मैं ये कहना चाहता हूँ कि Sainik School घोड़ाखाल अपने आप में एक ऐसा स्कूल है जिसको आपको देखना चाहिए और एडमिशन, और अगर आप उत्तराखंड के ही निवासी हैं तो एज अ होम स्टेट तो ये आपकी पहली प्रेफरेंस होना ही चाहिए। इस सब के अलावा Sainik School घोड़ाखाल को रक्षा मंत्री ट्रॉफी से भी नवाजा गया है। और ये रक्षा मंत्री ट्रॉफी कौन से स्कूलों को मिलती है? डिफेंस मिनिस्टर ट्रॉफी की बात मैं कर रहा हूँ, और ये मिलती है हर साल एक ऐसे Sainik School को जिस Sainik School से भारतीय सेनाओं में शामिल होने वाले ऑफिसर्स की संख्या सबसे ज़्यादा है। कहने का मतलब यह है कि ट्वेल्थ पास करने के बाद जब बच्चे एनडीए का एग्ज़ाम देते हैं तो सभी 33 Sainik School से बच्चे एनडीए का एग्ज़ाम डेफिनेटली देते हैं। और इन 33 सैनिक स्कूल्स में से जिस Sainik School से सबसे ज़्यादा बच्चे फाइनली उस एग्ज़ाम को क्रैक करके उसमें सिलेक्शन ले लेते हैं, उस स्कूल को मिलती है रक्षा मंत्री ट्रॉफी। और Sainik School घोड़ाखाल को आज तक के इतिहास में तकरीबन सात या आठ बार Sainik School ट्रॉफी मिली है। हाँ, आठ, eight times it get the trophy. इस बात से भी साफ जाहिर हो जाता है इस स्कूल का प्रदर्शन कम से कम भारतीय सेनाओं में ऑफिसर्स भेजने के लिहाज से बेहतर रहा है, बहुत ही एक्सेप्शनल रहा है। तो ये क्राइटेरिया था जिसमें आपने टेंथ ट्वेल्थ के एग्ज़ाम के रिजल्ट्स में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट, आपने डिफेंस से संबंधित जो एग्ज़ाम होते हैं जिसमें ख़ास तौर पर नेशनल डिफेंस एकेडमी से रिलेटेड एनडीए का जो एग्ज़ाम है उसमें बेहतर रिजल्ट, आपने यूपीएससी, आईआईटीज़ जैसे जो बड़े एंट्रेंस एग्ज़ाम कहें या फिर यूपीएससी के थ्रू जो सिविल सेवा संबंधित एग्ज़ाम होते हैं उनकी बात करें तो वहाँ पर भी एक अच्छी खासी तादाद में इस स्कूल से बच्चों का सिलेक्शन देखा है। तो यहाँ पर ये क्राइटेरिया आप हर एक स्कूल के लिए भी अपना सकते हैं।
आप जिस भी स्टेट में रहते हैं, सबसे पहले अगर उस स्टेट में Sainik School की मौजूदगी है तो सबसे पहले आपको होम स्टेट के Sainik School को चेक करना चाहिए with the help of the official website given. उस ऑफिशियल वेबसाइट में आपको इस स्कूल के अचीवमेंट से लेकर के, इस स्कूल के एकेडमिक कैलेंडर, इस स्कूल के हॉल ऑफ फेमर्स, इस स्कूल के जो फैकल्टी मेंबर्स हैं, उन सब की इंफॉर्मेशन मिलेगी और उसी के आधार पर आपको देखना चाहिए कि क्या ये Sainik School बाकी सारे Sainik School या फिर मैं कहूँ एक क्राइटेरिया वाइज जो घोड़ाखाल का Sainik School मैंने आपको बताया है, ऐसे Sainik स्कूल्स के मुकाबले कितना बेहतर है या फिर कितना पीछे है, और उसके आधार पर ही आपको अपने Sainik School का चयन करना चाहिए। ये एक क्राइटेरिया था जो कि Sainik School घोड़ाखाल से संबंधित मैंने आपके सामने रखा था। इसके अलावा अगर मैं एक और Sainik School की बात करूं तो मान लीजिए अगर मैं बिहार के Sainik School की बात करूं, Sainik School गोपालगंज की, तो इससे संबंधित भी कुछ आंकड़े हमने आपके सामने जुटाए हैं। तकरीबन एक से डेढ़ लाख रुपए के आसपास फीस रहती है हर एक Sainik School में। कहीं वह एक लाख बीस से तीस हज़ार भी हो सकती है और कहीं वो एक लाख साठ बासठ हज़ार भी हो सकती है। अलग अलग Sainik School में आप ये नहीं समझिए कि हर एक Sainik School में फ़ीस का क्राइटेरिया एक ही जैसा है। Sainik School की फ़ीस लगभग मैंने कहा ऑन एन एवरेज डेढ़ लाख के आसपास जाएगी एनुअली, यानी कि वार्षिक रूप से जो पे करनी होती है। और इस फीस में आपको कहीं पर कम यानी कि एक लाख बीस से तीस हज़ार, तो कहीं पर ज़्यादा एक लाख साठ बासठ हज़ार भी मिलेगी। बिहार के जो गोपालगंज स्कूल की मैं बात कर रहा हूँ उसकी फ़ीस के बारे में जानकारी भी दी गई है। इसकी फ़ीस तकरीबन एक लाख पचास हज़ार के आसपास जाती है और ये मैं एनुअल फ़ीस की बात कर रहा हूँ, again I want to clear. ये भी एक आधार हो सकता है पेरेंट्स के लिए Sainik School में एडमिशन का, because financial things are also matter when we are talking about the education of our children. Although every parent try to do the best for his wards और the children, but overall एक क्षमता के आधार पर भी चीज़ें देखी जाती हैं और उस लिहाज से यहाँ पर फीस मेंशन थी, इसलिए हमने आपको फीस बताई है। अगर मैं टेंथ के एग्ज़ाम या टेंथ के रिज़ल्ट की बात करूँ तो गोपालगंज में दसवीं के रिज़ल्ट में आपको 2022-23 के रिज़ल्ट की जानकारी दी गई है, यानी कि जस्ट पिछला जो बोर्ड एग्ज़ाम का रिज़ल्ट है उसमें बच्चों में जो 95% से अबव लाने वाले बच्चों की संख्या है दसवीं की कक्षा में, वो थी नौ बच्चे ऐसे थे जिन्होंने पचानवे प्रतिशत से ज़्यादा स्कोर किया है दसवीं की एग्ज़ाम में। फिर इसी आधार पर मैं आगे बढ़ूं और नब्बे से 94.9 परसेंट इस रेंज में स्कोर करने वाले बच्चों की संख्या की बात करूँ तो वो बढ़ कर के हो जाती है टोटल 31 स्टूडेंट्स। ये एक ही एग्ज़ाम है जिसमें बच्चों ने अलग अलग स्कोर किया है। और उसके बाद अगर मैं बात करूँ 85 से 89.9 परसेंट स्कोर करने वाले बच्चों की संख्या, तो यहाँ पर 11 ऐसे बच्चे हैं। इसी तरीके से 80 प्रतिशत से लेकर के 84.9 प्रतिशत की रेंज में स्कोर करने वाले बच्चे दसवीं में एक ही क्लास के बच्चे हैं ये, और अलग अलग प्रतिशत में मार्क्स आए हैं, तो वो तीन हैं। इसी तरीके से नीचे जाते जाते जब हम परसेंटेज को कम करते हैं तो बच्चों की संख्या भी कम होती है, और ज़्यादातर बच्चे ऐसे हैं यहाँ पर जो आपको 90 से चौरानबे या पचानवे प्रतिशत की रेंज में स्कोर करते हुए दिखते हैं। इस प्रकार से टोटल 64 स्टूडेंट्स ने, या फिर कहें टोटल 64 कैडेट्स ने दसवीं की कक्षा पास की थी। और कितने बच्चों ने एग्ज़ाम दिया था अगर मैं कहूँ तो इतने ही बच्चों ने एग्ज़ाम भी दिया था, और इस आधार पर इस स्कूल का भी टेंथ का रिज़ल्ट रहा है हंड्रेड परसेंट। अब ट्वेल्थ के अगर मैं रिज़ल्ट की इसमें बात करूँ, क्योंकि ये एकेडमिक लेवल पे जानना बेहद ज़रूरी होता है। देखिए बारहवीं के रिज़ल्ट में थोड़ा सा डिफरेंट क्राइटेरिया के साथ हम आपको बताएंगे। ट्वेल्थ के एग्ज़ाम में नीचे से अगर मैं शुरू करता हूँ, सिक्सटी परसेंट से लेकर के सिक्सटी फाइव परसेंट तक लाने वाले बच्चों की जो संख्या है वो है तेरह। तेरह कैडेट ऐसे हैं जिन्होंने इतने प्रतिशत मार्क्स लेकर के वो आए हैं। इस तरीके से फिर हम आगे बढ़ते हैं और सेवेंटी फाइव टू एटी की रेंज में जो बच्चे आ रहे हैं उनकी अगर मैं संख्या बताऊं तो उनकी संख्या बनती है सेवेंटी फाइव टू, अच्छा सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव में बाईस बच्चे हैं, सेवेंटी फाइव टू एटी में तेरह बच्चे हैं। और इसके अलावा फिर मैं एटी फाइव नाइन्टी की रेंज में बच्चों की संख्या बताऊं तो वो बन रही है नाइन। और इससे पहले एटी टू एटी फाइव की रेंज में भी नौ बच्चे हैं जिन्होंने ट्वेल्थ में स्कोर किया है। Same goes with the ninety to ninety five percent, और उसमें नौ बच्चों ने स्कोर किया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी लगभग हंड्रेड परसेंट का रिजल्ट ट्वेल्थ में भी देखने को मिला है। एकेडमिक्स के लिहाज से ये स्कूल भी अपने आप में अच्छा प्रदर्शन करता हुआ यहाँ पर हमें दिखता है। अब इस स्कूल से एनडीए में कितने सिलेक्शन आज तक हुए हैं, अगर मैं उसको आपके सामने रखने की कोशिश करूँ तो जो डेटा हमारे सामने मौजूद है वो 2010 से लेकर के 2017 तक का है। और एनडीए सिलेक्शंस इस स्कूल से मैं बात कर रहा हूँ साल 2010 से 2017 तक के डेटा के आधार पर।
यहाँ पर आपको ईयर वाइज 2010 में टोटल तीन स्टूडेंट या तीन बच्चे दिखते हैं जो कि एनडीए क्वालिफाई करते हैं। हालांकि अपीयर होने वालों की संख्या ज़्यादा है और आपको पता है एनडीए के एग्ज़ाम में रिटन एग्ज़ाम के अलावा मेडिकल टेस्ट, एसएसबी और वो सारे फैक्टर्स भी इन्वॉल्व रहते हैं जिसमें बच्चों का सिलेक्शन कई बार बहुत कम आधारों पर नहीं हो पाता है। तो 2010 में तीन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है, लेकिन फिर 2011 में 12 बच्चे थे जिन्होंने एनडीए क्वालिफाई किया। 2012 की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर सात ऐसे बच्चे थे जिन्होंने एनडीए का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया। साल 2013 की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर छः बच्चों ने इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया था। साल 2014 में पाँच बच्चे, इसी तरीके से साल 2015 में सात और 2016 में थोड़ा सा जो आंकड़ा था ये नीचे आता है और सिर्फ दो बच्चों का selection. And in 2017 we see there are six cadets who got selected in the NDA examination. But overall आपको कहीं ना कहीं एनडीए अचीवर्स दिखते हैं और 12 से लेकर के सात छः बच्चे ऑन एन एवरेज आपको हर साल एनडीए में सेलेक्ट होते हुए दिखते हैं। तो ये अपने आप में कहीं ना कहीं इस स्कूल की एकेडमिक क्वालिफिकेशन को ही एक तरीके से पुख्ता करता है। और जब बच्चे इतने कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को क्रैक करते हैं और फाइनल स्टेज को पार कर जाते हैं तो ये दर्शाता है कि स्कूल में जो शिक्षा है वो बेहतर है और उसे बच्चों के भविष्य के आधार पर भी दिया जा रहा है। इसी तरीके से आपको बिहार में ही दूसरा स्कूल है Sainik School नालंदा। इसमें जो लिमिटेड जानकारी है उसमें सबसे पहले तो 100 परसेंट रिजल्ट मैंने देखा है कि लगभग नालंदा में देखने को मिलता है। और ये 100 परसेंट रिजल्ट मैं बात कर रहा हूँ क्लास दसवीं और क्लास बारहवीं का। एकेडमिक्स की जानकारी कहीं ना कहीं इस 100 परसेंट रिजल्ट के आधार पर भी मिलती है। And over the last thirteen years, बीते तेरह सालों में अगर हम बात करें इस स्कूल से पास आउट होने वाले बच्चों की संख्या, तो वेरियस सोर्सेज के थ्रू जो जानकारी मिलती है उससे हमें ये समझ में आया है कि बीते तेरह सालों में एनडीए जैसे एग्ज़ाम या अदर डिफेंस एग्ज़ाम्स में पास होने वाले बच्चों की संख्या इस स्कूल से रही है 125 इन ओवरऑल। तेरह सालों में 125 बच्चे, लगभग आठ से नौ बच्चे हर साल इस एग्ज़ाम को क्रैक करते हैं फ्रॉम नालंदा। तो ये कुछ बिहार के इन सैनिक स्कूलों की जानकारी थी। इसके बाद एक स्कूल और है जिसके बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी तो नहीं है, बट वेरियस सोर्सेज के आधार पर जो आ, समझ में आता है वो केरल में मौजूद Sainik School काझाकूटम भी अपने आप में एक अच्छा स्कूल माना गया है। इसमें एकेडमिक क्वालिफिकेशंस तो अच्छी है, बट एनडीए सिलेक्शंस की जानकारी अभी तक डिस्क्लोज नहीं की गई या फिर वहाँ पर साफ तौर पर मिलती नहीं है। नालंदा वाले स्कूल की अगर मैं आपको बात करूं तो वहाँ पर फीस है 1.4 टू 1.8 लाख के आसपास, तो ये काफ़ी ज़्यादा जाती है। इस लिहाज से भी आप समझ सकते हैं कि ये जो Sainik School नालंदा है ये अपने आप में डिमांड पे होगा और इसकी जो फीस है वो भी इसी प्रकार से रखी गई है।
इसकी फ़ीस बहुत ज़्यादा जा रही है, 1.4 टू 1.8 लाख पर एनम के हिसाब से। वहीं अगर मैं उस केरल के स्कूल की बात करूं तो काझाकूटम में आपको तकरीबन डेढ़ लाख के आसपास या कहूँ 1.56 लाख के आसपास फ़ीस पे करनी होती है एनुअली। अगला जो स्कूल है वो एक बेहतर स्कूल की कैटेगरी में गिना जाना चाहिए, यह है झारखंड में मौजूद Sainik School तिलैया। Sainik School तिलैया को मैं क्यों बेहतर स्कूल कह रहा हूँ वो बताने से पहले मैं आपको बता दूँ, झारखंड के इस स्कूल की, जिसे हम Sainik School तिलैया कह रहे हैं, कि एनुअल फ़ीस लगभग एक लाख अड़तालीस हज़ार से लेके एक लाख पचास हज़ार के आसपास आपको देखने को मिलेगी। दूसरी बात, इसके अचीवमेंट्स की हम बात कर रहे हैं और इसे भी जो रक्षा मंत्री ट्रॉफी है उससे नवाजा गया था। ओके, तो अब यहाँ पर क्यों ऐसा किया गया है वो मैं आपको पता ही है। NDA plus other defence exams में या ख़ास तौर पर यूपीएससी द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले एनडीए और नेवल एकेडमी वाले एग्ज़ाम में प्रदर्शन के आधार पर मैं ये बात कह रहा हूँ। कुछ प्रीवियस ईयर की मैं बात करूँ तो साल 2019 से लेकर के यहाँ पर सिलेक्शंस की जानकारी दी है, तो एट टोटल ऑफिसर्स दिए हैं साल 2019 में इस स्कूल ने। साल 2020 में फिर से आठ चयनित हुए थे फाइनल रिजल्ट में। उसके बाद साल 2021 में चयनित होने वाले बच्चों की संख्या है दो और साल 2022 में एक बहुत बड़ा उछाल देखने को मिला है। लगभग यहाँ पर चार बच्चों का ओवरऑल एसएसबी कॉल आया है और फाइनल रिजल्ट के लिए अभी डिक्लेरेशन नहीं मिला है। इन सब बातों के अलावा इस स्कूल से आपको कुछ वर्षों में बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन देखने को मिला है in terms of NDA selection. मैं बात कर रहा हूँ साल 2006 की, जब इस स्कूल ने सत्रह सेना में ऑफिसर भेजे। बात करूँ अगर उसी के अगले साल 2007 की, तो number of student who got selected finally are 26। If I am talking about year 2016 तो 16 यहाँ से सिलेक्शन हुए हैं। और अगर मैं बात करूँ साल 2008 की, तो यहाँ पर आपको 23 सिलेक्शन और साल 2009 में 18 सिलेक्शन देखने को मिले हैं। तो 2006, 7, 8 और 9 ये कुछ ऐसे वर्ष थे जब भारतीय सेनाओं में सिलेक्शन के लिहाज से जो Sainik School तिलैया है झारखंड का, उसने एक्सेप्शनल प्रदर्शन किया था और यही वजह है कि इसको डिफेंस मिनिस्टर ट्रॉफी से भी नवाजा जा चुका है। तो एक तरफ Sainik School घोड़ाखाल का मैंने आपको जिक्र किया जिसकी संख्या बहुत ज़्यादा है, और उसके बाद आपको ये Sainik School झारखंड को भी अवश्य अपने दिमाग में रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर भी जो एकेडमिक्स एंड अदर आगे की जो अपॉर्चुनिटी है उस लिहाज से रिजल्ट बहुत बढ़िया है।
इसके अलावा फिर जो अगला स्कूल है वो है Sainik School नगरोटा, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में मौजूद है। तो Sainik School नगरोटा के बारे में ज़रा चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले तो Sainik School नगरोटा में अगर मैं फ़ीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो ये लगभग एक लाख इकतालीस हज़ार के आसपास आपको देखने को मिलती है। मोर और लेस इसमें यही एक रेंज है जो मैं बता रहा हूँ। अलग अलग कैटेगरीज़ के लिए भी आपको पता होना चाहिए कि जो Sainik School होता है उसमें अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग फ़ीस स्ट्रक्चर होता है। ये आप उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आसानी से चेक कर सकते हैं। उसमें फ़ीस का पूरा एक कंपोजिशन बता दिया जाता है, उसमें कितना हिस्सा किस चीज़ के लिए लिया जा रहा है यह भी आपको जानकारी दी जाती है। पहली बात तो रही फ़ीस की। और Sainik School नगरोटा के बारे में एक बात यह है, इस साल जो एनडीए का एग्ज़ाम का रिटर्न रिज़ल्ट आया था उसमें थर्टी कैडेट्स या thirty students have passed the exam, और मैं बात कर रहा हूँ रिटर्न एग्ज़ाम की। तो अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि है कि एनडीए के रिटर्न एग्ज़ाम को इतने बच्चों ने क्वालिफाई किया, और जब इतने ज़्यादा बच्चे उस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं सिलेक्शन फाइनली भी ज़्यादा बच्चों का होगा जम्मू एंड कश्मीर के इस नगरोटा स्कूल से। तो ये एक क्राइटेरिया है जिसके आधार पर आप समझ सकते हैं कि ये स्कूल भी एक ऐसा स्कूल है जिसे देखना चाहिए, जिसमें अच्छी शिक्षा आपके बच्चे को मिल सकती है। अगला जो स्कूल है वो महाराष्ट्र का Sainik School सतारा है, और यहाँ की फ़ीस भी लगभग एक लाख अड़तालीस हज़ार के आसपास आपको मिलेगी, based on the different categories, ऊपर नीचे थोड़ी सी हो सकती है। महाराष्ट्र के सतारा स्कूल में एनडीए एग्ज़ाम में अचीवर्स की संख्या के बारे में मैं आपको बताऊं, और ये साल 2020 के से शुरू होने वाले आंकड़े हैं। साल 2020 में एनडीए जैसे फाइनल एग्ज़ाम में चौदह बच्चों का सिलेक्शन होता है, जो कि अपने आप में एक्सेप्शनल है। साल 2021 में 18 बच्चे और साल 2022 में 9 बच्चों का सिलेक्शन होता है, और साल 2023 के अभी तक के जो रिज़ल्ट के आंकड़े हैं उस लिहाज से तेरह बच्चों का यहाँ पर आपको रिटर्न क्लियर होता हुआ दिख रहा है। कहीं ना कहीं मैं कहूँगा Sainik School घोड़ाखाल हो गया या Sainik School नगरोटा हो गया या Sainik School सतारा हो गया, ये स्कूल हैं जिन्हें आपने अपनी टॉप प्रायोरिटी लिस्ट में रखना चाहिए। और if you are belonging to these home state तो, तो ये आपकी पहली प्रायोरिटी होंगे ही, और आप इसके बारे में ज़्यादा बेहतर भी जानते होंगे। इनके अलावा फिर जो सेकंड कैटेगरी के स्कूल माने जा सकते हैं उनमें Sainik School तिलैया जैसे स्कूल हैं या केरल का कोझकूटम जैसा स्कूल है, उसको आपने तवज्जो देनी चाहिए। इनके अलावा कुछ सैनिक स्कूल्स हैं जिनके ज़िक्र भी और आ सकते हैं या जिनके बारे में मैं आपको कहूँ कि इन्हें भी आपको ज़रूर देखना चाहिए। उन सैनिक स्कूल्स की कैटेगरी में आता है आ, सबसे पहले जो है वो है आंध्र प्रदेश का कोरकुंडा।
वाला Sainik School. इस Sainik School को भी आप ज़रूर चेक कीजिएगा। यहाँ पर फ़ीस स्ट्रक्चर वाइज अगर मैं बात करूँ तो एक लाख तीस हज़ार के आसपास फ़ीस पड़ती है। हालांकि कई बार इस चीज़ के लिए आपको ज़्यादा चिंता नहीं करनी होती है क्योंकि पेरेंट्स तैयार होते हैं इतना पे करने के लिए, बट फिर भी one lakh thirty to one lakh thirty two thousand आपको यहाँ पर फ़ीस पे करनी पड़ती है। और एनडीए सिलेक्शंस की मैं अगर बात करूँ तो सेकंड नंबर पे इसका स्कोर रहा है इस बार, क्योंकि 28 स्टूडेंट्स ने क्वालिफाई किया है। जम्मू कश्मीर के स्कूल के बाद ये स्कूल है जिसने अच्छा प्रदर्शन किया है और ये रीसेंट आंकड़े हैं। देखिए, कई सारे स्कूल बहुत पुराने हैं और वो लगातार इस एग्ज़ाम में अपने अलग अलग प्रदर्शन दर्शा चुके हैं, लेकिन हमें अगर किसी ने रिसेंटली 2022-23 के समय पे अच्छे सिलेक्शन रेट जहाँ से देखने को मिल रहे हैं उस स्कूल को देखना ज़्यादा बेहतर मुझे लगता है, क्योंकि जो रिसेंटली रिजल्ट दिखा रहे हैं इसका मतलब वहाँ पढ़ाई रिसेंटली सही चल रही है। ये भी एक तरीका हो सकता है आपके क्राइटेरिया को जज करने का कि आप last year selection through various exam देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश के बाद जिस एक और स्कूल की मैं बात करूंगा और उसके बाद अपनी बात को यहीं पर ख़त्म करूंगा, वो है वेस्ट बंगाल का आ, Sainik School पुरुलिया। Sainik School पुरुलिया में जो फ़ीस स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है वो लगभग एक लाख पैंसठ हज़ार के आसपास पड़ता है और ये एक इस लिहाज से महंगा Sainik School है। लेकिन यहाँ पर इसमें एनडीए के लिहाज से तीसरे नंबर पर रिटर्न क्वालिफाई किए हुए बच्चे हैं। ऑलमोस्ट ट्वेंटी स्टूडेंट्स की लिस्ट यहाँ पर लगभग दिखती है जिन्होंने एनडीए जैसे एग्ज़ाम को क्रैक किया है। अब आप ये भी कह सकते हैं कि सिर्फ एनडीए एग्ज़ाम को क्या क्राइटेरिया बना करके स्कूल्स को जज करना बेहतर होगा। मैं कहता हूँ कि डिफरेंट Sainik स्कूल्स में जो फ़ीस का स्ट्रक्चर है, एकेडमिक क्वालिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती है, उसके साथ साथ आपको ये एक ग्लिम्स देता है कि बच्चों का जो प्रदर्शन है वहाँ कितना अच्छा रह रहा है। अगर वो एक एग्ज़ाम में जिसके आंकड़े उपलब्ध हैं उसके बारे में अच्छा प्रदर्शन करते हुए दिख रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं एक इंडिकेटर है कि इस स्कूल में बाकी फैक्टर्स पे भी बहुत अच्छे से काम किया जाता रहा होगा। तो ऑन दैट नोट मैं आपसे कहूँगा कि ये जो स्कूल्स जिनका मैंने जिक्र किया था, इन स्कूल्स को आप कंसीडर कर सकते हैं। And if you are belonging to the home state category then you do have to prioritize that school of your home state. और उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ से अपने पसंद के Sainik School को चूज़ करने में कोई ना कोई मदद ज़रूर मिली होगी। अगर आपकी कुछ क्वेरीज हों तो ज़रूर हमें इन मोबाइल नंबर्स पर संपर्क करें। We are very happy to help you. और फिर मिलेंगे आपसे एक अगले किसी इंफॉर्मेटिव वीडियो में। Till then, all the best, take care and bye bye.